नमस्कार दोस्तों मेरा नमसती साब देख रहे हैं मेरे जमू जिला के स्स्वी जमान जो है सिकंदर यादब जी का हंद्या के पाथ क्या हुआ बड़ी बात आए जी संजे कुमार जी ने कही बड़ी बात संजे कुमार जी ने कहा अब लेगे हम नकसलियों से बदला संजे कुमार जी ने यह भी कहा है कि अब नहीं चलेगे नकसरियों का राच तो आपको हम लाइप पूरूप देखाते हैं क्या कहा है तो आप हमारे वीडियो में जूले रही है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ओन कर लिजिए लाल बटन को चलो क्लि से उन्होंने किया है एक जो जवान अभी एक्टिव ऑपरेशन में हमारे यहां जमुई में भी पोस्टेट नहीं था वह इंडो नेपाल बॉर्डर पर किस लोकेशन में पोस्टेट था वो घर पे आया है तो सिर्फ एक दर्शत फैलाने के कारण कारण सकते हैं या अपनी क आरता को छुपाने के कारण लोगो ने ऐसी एक बीनावनी कारवाई की है और मैं यह मानता हूं कि अब जैसे नक्सलों को खत्म होने के समय में पटाहट जो होती है इसके कारवाई है और हम बिल्कुल रेडी हैं इसका माकूल जवाब दने के लिए बहुत जल्दी हम भी बदले की कारवाई करेंगे और ना सिर्फ इस इस इलाके से पर इस पूरे रिजन से हम यह नक्सलाइट्स करेंगे कि अभी हाल के दिनों में दो तीन दिन पहले काफी एक अच्छा उपरेशन हमारे कोब्रा से पीएफ और इस इस इलाके में किया था करवाई तो बिल्कुल जारी है आगे भी जारी रहेगी अब यह है कि दुश्मन के लिए हमारी कारवाई को तोड़ी और हम टेज करेंगे कि जवान को चारजी चलके लगाया है अगी तक तो सर सिर्फ सिभेलियन को निसाना बनाते थे मुखबिर का आरूप लगाते थे लेकिन यह जो यहां द्यूटी में भी तैनात नहीं थे दूसरे जगह थे उसके बाद इस तरह से निसाना बना रहा गया है सर इस पी कि मैंने आपको शुरू में बताया ना कि डिस्परेशन है डिस्परेशन में कायरतापुर्ण की गई कारवाई है उन्हें कुछ हमारे से डिरेक्ट लगने का साहस नहीं है उन्हें एक सिविलियन की रूप में जो घर पे चुटी मनाने अपने बेटी के जनम दिन में आया ह पर मैं इसपी सहाब से दर्कास्त करूंगा कि एक टीम बनाएंगे और जो इसके गुनास गार है उसके नाम जल्दी शामने आए उसको कानून अपना काम